कैसे हैं सभी दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। एक सवाल अक्सर लोगों के मन में चलता रहता है कि जो पतले लोग होते हैं, स्किनी लोग होते हैं, क्या उनको वर्कआउट करना चाहिए, Gym करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। जब पतले लोग होते हैं उनको कोई ना कोई उनको बता देता है या उनके दिमाग में ये एक सवाल आता है कि जो हम तो वैसे ही पतले हैं तो हम वर्कआउट करेंगे तो हमा हमारी तो हड्डियाँ और दिखेंगी, हमारी तो सब लोग मजाक बनाएंगे। तो ऐसे सवाल उनके मन में चलते हैं। और दूसरा सबसे बड़ा सवाल कि जो पतले लोग हैं वो मास गेनर यूज़ करें या वे प्रोटीन यूज़ करें या वेट गेनर यूज़ करें। तो इन दो बड़े सवाल के मैं आंसर करने वाला हूं। आपको सारी डिटेल्स इन्फॉर्मेशन पता लग जाएगी कि जो पतले लोग हैं वो वर्कआउट करें या नहीं करें। वर्कआउट करेंगे तो क्या बेनिफिट होगा, क्या फ़ायदा होगा, और मोटे कैसे हों, वेट गेन कैसे करें, मसल्स कैसे बनाएं, और कौन सा वेट गेनर यूज़ करें, कौन सा वे प्रोटीन यूज़ करें। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर नए हो तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। बिना टाइम वेस्ट करे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप एक चीज़ समझ लीजिए कि अगर हम वर्कआउट करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, तो होता क्या है, हमारी जो मसल्स होती हैं वो Gym में जाके हम अपनी मसल्स को तोड़ते हैं, मतलब मसल्स ब्रेकडाउन होती हैं Gym में। और जब हम घर पे जाते हैं, अच्छी डाइट लेते हैं, हाई प्रोटीन डाइट लेते हैं, अच्छे कार्बोहाइड्रेट्स खाते हैं, हेल्दी फैट्स खाते हैं, तो मसल्स रिपेयर होती हैं और जो मसल्स होती हैं उनका साइज़ बड़ा होने लग जाता है। तो इस तरीके से बॉडी बनती है। अब पतले लोग ये कहते हैं कि यार हम वेट गेन कैसे करें, तो अगर आपको हेल्दी तरीके से वेट गेन करना है, थोड़ी बहुत मसल्स बनानी है, तो आपको वर्कआउट ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। मैं तो आपको यही कहूँगा कि वर्कआउट ज़रूर करें। अगर आपको मोटा ही होना है, जैसा आपको फोटो में दिखाई पड़ रहा है, इस तरीके से आपको बनना है थुलथुला मोटा, तो वर्कआउट मत करो, कोई आपसे कहने वाला नहीं है। आप मोटे हो जाओगे, खाते पीते रहो, उल्टी सीधी चीज़ें खाते रहो, फास्ट फूड खाते रहो, कोई रोकने वाला नहीं है आपको। मोटे तो आप वैसे ही हो जाओगे। दोस्तों अगर आपको हेल्दी तरीके से वेट गेन करना है, जिसमें आप हेल्दी दिखो, फिट दिखो, कोई भी चीज़ वेयर करो, पहनो तो आपके ऊपर सूट करे, अच्छी लगे और आपको कॉन्फिडेंस भी आए, तो वर्कआउट तो ज़रूर करना ही है आपको। ऐसा नहीं है कि अगर आप वर्कआउट नहीं करेंगे तो आपका वेट गेन तो वैसे ही हो जाएगा और वो होगा अनहेल्दी वेट गेन, मतलब आप मोटे लगने लगोगे, बेकार हो जाओगे। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको अपना कैलोरीज सरप्लस लेके चलना है, मतलब अच्छी कैलोरीज खानी है, आपको प्रोटीन भी अच्छी क्वांटिटी में लेना है, हेल्दी फैट्स भी लेना है और कार्बोहाइड्रेट्स भी लेना है और विटामिन और मिनरल्स भी लेना है। तो आपको वर्कआउट तो ज़रूर करना ही चाहिए, जिससे आपको कॉन्फिडेंस भी बनेगा, आपकी मसल्स भी गेन होंगी और हेल्दी तरीके से वेट गेन भी होगा। तो इस तरीके से आप फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों अब बात करते हैं कि कितनी एज होनी चाहिए। वैसे मैं ये कहूँगा चौदह पंद्रह साल अगर आपकी एज हो गई है तो आप वर्कआउट स्टार्ट कर सकते हैं। Gym में आप नहीं जा सकते तो होम वर्कआउट भी कर सकते हैं, घर पर भी वर्कआउट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बात करते हैं दूसरे सवाल के बारे में, वेट गेनर यूज़ करें या फिर हम वे प्रोटीन यूज़ करें। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप बहुत ज़्यादा स्किनी हैं, बहुत ज़्यादा पतले हैं, अगर आप Gym ज्वाइन करना चाहते हैं या Gym ज्वाइन आपने की है, तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप अच्छी डाइट से और अच्छे वर्कआउट से एक डेढ़ महीने दो महीने तक वर्कआउट करें। मास गेनर या वेट गेनर लेने की ना सोचें अभी, क्योंकि अगर आप अच्छी डाइट लोगे, अच्छा वर्कआउट करोगे तो आपकी मसल्स ऑलरेडी बहुत अच्छे से ग्रो कर जाएंगी। अगर आप लेना चाहते हैं, एक लीन गेनिंग लेके चलना चाहते हैं जिसमें आपका फैट गेन बिल्कुल भी ना हो या फिर बहुत हल्का हो, तो आप वे प्रोटीन ले सकते हैं एक महीने, दो महीने, तीन महीने के बाद में। अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा बहुत फैट भी गेन हो, वाटर वेट भी हमारी बॉडी पर आए, हम थोड़े मोटे देखें, तगड़े देखें, चाहे आपको लीन गेनिंग से कोई मतलब नहीं है, कटिंग वगैरह आपकी बॉडी पर नहीं देखे, तो अगर आपको इन सब चीज़ों से मतलब नहीं है तो आप मास गेनर वगैरह ले सकते हैं। मास गेनर भी अच्छा होता है, आपका वेट गेन तेज़ी से कर देगा। पर वेट गेनर लेने से या फिर वे प्रोटीन लेने से कोई चमत्कार नहीं होने वाला है। चमत्कार तब होगा जब आपकी न्यूट्रिशन मतलब डाइट अच्छी होगी, नंबर टू आपकी ट्रेनिंग अच्छी होगी, मतलब आप वर्कआउट अच्छे से कर रहे होंगे और सभी चीज़ें आप फॉलो कर रहे होंगे।
अगर आप लगातार फॉलो करोगे तभी आपका वेट गेन हो पाएगा, मसल्स गेन हो पाएंगी। ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है, ऐसी कोई दवाई नहीं है, ऐसी कोई गोली नहीं है जिसको खाकर आपके बॉडी के अंदर चमत्कार हो जाएगा, आपकी बॉडी बनने लग जाएगी। लगातार आपको कंसिस्टेंसी के साथ लगातार मेहनत करना है, कैलोरी सरप्लस में खाना है, वेट ट्रेनिंग भी करना है। अगर आप लेना चाहते हैं वे प्रोटीन या मास गेनर तो वो भी ऐड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सभी चीज़ें लेते रहिए, सभी चीज़ें फॉलो करते रहिए। दोस्तों इस इन्फॉर्मेशन से आपको बहुत कुछ सीखने मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सी भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो पर एक लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ इस वीडियो को दो दोस्तों के साथ ज़रूर से ज़रूर शेयर कर दें। और अगर आप चाहते हैं कि मैं आपको ट्रेनिंग दूँ, मैं आपके लिए diet plan प्रोवाइड करूँ, तो डिस्क्रिप्शन में हमने व्हाट्सअप नंबर प्रोवाइड कर दिया है। ज़रूरत हो तो व्हाट्सअप पे मैसेज कर सकते हैं कि हमें ट्रेनिंग चाहिए, हमें Paid diet plan चाहिए। और Instagram पे फॉलो करना ना भूलना। Like, share and subscribe. Take care, bye.